नमस्कार, Disclosure With Vinod में आपका स्वागत है और आज हमारे साथ डिस्क्लोज करेंगे बशारत बुखारी, जो फॉर्मर कैबिनेट मिनिस्टर हैं और कश्मीर, जम्मू कश्मीर की सियासत पर पैर रखते हैं। बशारत साहब, आपका स्वागत है, welcome.
जी बहुत शुक्रिया, काफ़ी दिनों बाद मुलाकात हो रही है।
जी बशारत साहब, कल केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कुछ बहुत बड़े स्टेटमेंट्स दिए हैं जिसमें यह कहा है कि पंडित नेहरू ने गलतियां नहीं ब्लंडर किए हैं और ख़ासतौर पर उस बात का हवाला दिया है कि जो सीज फायर किया गया था और यूनाइटेड नेशन में समय से पहले चले गए। आपकी क्या राय है?
अब देखिए विनोद जी, आपको फिर उस वक्त में वापस जाना पड़ेगा।
जी।
उस उस वक्त क्या मजबूरियां थीं, क्या मामलात रहे होंगे, किस तरह से डील किया होगा, ये वही जानते हैं। Because you can have, आप कुछ चीज़ें जान सकते हैं पेरिफेरल, और अंदर जो डिस्कोर्स होते हैं, डिस्कशंस होते हैं या जो प्रॉब्लम्स आ जाती हैं उन पर कैसे डिसीजन लिया जाए, ये तो वही लोग जानते हैं। लेकिन मुझे बताइए कि मैं जस्ट बता रहा हूँ कि अब इल्हाक भी हुआ, सब कुछ हुआ, अगर ब्लंडर्स भी हुए, लेकिन हमारी मार बरकरार है। हमें पिछले पचहत्तर साल से हम हमें मार पड़ रही है, चाहे कलम से मार पड़ रही मार पड़ रही है, चाहे ज़बान से मार पड़ रही है। मुझे ये नहीं लगता कि हमने ऐसा गुनाह क्या किया है कि आप सिर्फ हमें ही कोसते रहे सबको और ब्लंडर्स की बात वो कर रहे हैं। उस वक्त क्या फैसला लिया क्या नहीं लिया मुझे नहीं मालूम। लेकिन सबसे बड़ी बात है, आ, मैं अमित शाह जी को ये बोलना चाहता हूँ आपके तवस्सुत से कि अगर आप कहते हैं, मैंने भी सुना कल कि नेहरूवियन ब्लंडर्स कहा उन्होंने, और उन्होंने ये भी कहा कि 370 जाने के बाद सब कुछ ठीक ठाक हो गया। अब ऐसा जतलाया जा रहा है और इस तरह से बात की जा रही है, ऐसा लगता है कि Tourism पहली बार आया, ऐसा लगता है कि खेलकूद पहली बार शुरू हुआ यहाँ पे, ऐसा लगता है कि गुलमर्ग पहली बार बनी है, ऐसा लगता है पहलगाम पहली बार बना हुआ है, ऐसा लगता है कि हम खाना पहली बार खा रहे हैं पाँच अगस्त के बाद, तभी तक हम खाना नहीं खा रहे थे, ऐसा लगता है कि पाँच अगस्त के बाद ही हमने चाय पीना शुरू कर दिया। इस तरह का माहौल गढ़ा जा रहा है कि ऐसा लगता है कि सब कुछ आज ही हो गया। और उन्होंने कल कहा, बड़े जोर देकर कहा कि उन्होंने तीन सौ सत्तर ख़त्म करके सब कुछ चीज़ें ठीक ठाक कर दी, ये ब्लंडर्स थे। मैं आपके ज़रिए से honourable home minister mister Amit Shah ji को गुजारिश करना चाहूँगा कि आपने कल धड़ाक से जतला दिया और बड़े छाती ठोक के आपने बातें कल की, ठीक है, आपका हक बनता आप करें, लेकिन आपने आप हमारी बात ये सुन लीजिए कि अगर आपने सब कुछ ठीक कर दिया तो जो हमारे दरिया जो पाकिस्तान को गए हैं इंडस वाटर ट्रीटी के तहत, आप हमें बताइए ये कब वापस हमें देंगे? Because आप बड़े हिम्मत वाले हैं, हिम्मतवर हैं, आपने बड़े छाती ठोक के कल बात की। ये पांच दरिया जो है, या पांच मुझे नहीं पता कितने हैं वो दरिया जो इंडस वाटर ट्रीटी के तहत पाकिस्तान पर जिनका हक है, हम इनको, मैं गुजारिश करता हूं कि हमें वो दरिया वापस दे दीजिए।
जी
और पचहत्तर साल में उस उन पानियों की वजह से जो हमारा नुकसान हुआ इक्तिसादी तौर पर, वो खर्चा भी दे दीजिए सारा मुआवजा।
जी जी।
और और इसके साथ ही सी
बस बशारत साहब, बशारत साहब एक मिनट के लिए आपको रोकूंगा। बशारत साहब, आपके जो बिजनेसमैन हैं वो भी जान पहचान के होंगे, आपके कुछ ऐसे पेरेंट्स भी होंगे जिनके बच्चे कॉलेजेस, स्कूल्स और यूनिवर्सिटीज़ में जाते हैं। क्या आपने उनसे पूछा कि पाँच अगस्त के बाद रेगुलर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन चल रहे हैं, रेगुलर बाजार चल रहे हैं, बंद की कॉल नहीं है?
हाँ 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 मेरे सामने नहीं, हम हमारे सामने है ये, इसमें कोई शक नहीं है।
क्या आप ये बदलाव नहीं देखते हैं?
Who says no, who says no, but the problem is that कि क्या सब कुछ अभी हुआ?
ji
हम लोग इंसान नहीं थे, अब हम इंसान बने, हम जंगल से उतर आए। और अगर अगर हमने इल्हाक किया, मिसाल के तौर पर कुछ शराइत पे किया, आपने यूनिलैटरली उसको खत्म कर दिया। हम हम भी पार्टी थे, मेरी हमारी कौम पार्टी थी, हमसे पूछते, हमसे सलाह लेते, नहीं, किसी और ने लिखत में कागज दे दिया, दे दिया। तो मेरे कहने का मतलब यह है कि जो ये पांच दरिया गए हैं, ये दरिया गए हैं, मेरी होम मिनिस्टर साहब से मुअद्दबाना गुजारिश है कि आप वो दरिया हमें वापस दिलवा दीजिए और सारा पचहत्तर साल का कंपनसेट कर लीजिए। और तो और जितने पावर प्रोजेक्ट्स इन इन पानियों पे बने हैं वो प्रोजेक्ट्स भी हमारे नाम कर दीजिए। आप तो हिम्मत वाले हैं, आप कर सकते हैं। और दूसरी बात ये कि यहाँ पर क्या बोलते हैं इसको, यूनाइटेड नेशंस का दफ्तर यही है, वो बंद नहीं हुआ, दस साल में भी बंद नहीं हुआ।
जी।
जो ये अभी दफ्तर है यहाँ सोनवार में यूनाइटेड नेशंस का।
जी।
पा, पानी पानी। अच्छा, दूसरी इंपॉर्टेंट बात है विनोद जी, अब उन्होंने भी कल कहा कि पार वाला कश्मीर हमारा है। हम कहते हैं कि हाँ हम एक हैं, ये कश्मीर, जम्मू, पार वाला कश्मीर, लद्दाख, इवन वो टेरिटरी भी जो चाइना के पास है, जो पहले भी ली थी चाइना ने, अभी इनके दौर में भी ली, जिससे ये बात नहीं कर रहे हैं, ये भी हमारे हैं। ये एक जम्मू व कश्मीर है, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन ये जो एलओसी पे तार लगी है, ये कब हटाएंगे? ये दस दस साल में तो नहीं हटाई।
जी जी।
क्या इनके कहने का मतलब है कि मसला कश्मीर जो है वो सिर्फ कश्मीर से रिलेटेड है, बाहर इसका कोई ताल्लुक नहीं है?
जी।
आप हमें ही मारे जा रहे हैं रोज। ये तीन चीजें आप मेरी तरफ से अमित शाह जी से गुजारिश कर लीजिए, मुअद्दबाना अपील कर लीजिए कि एक, हमें पानी वापस चाहिए वो जो पानी गया है, और पचहत्तर साल का मुआवजा और तमाम प्रोजेक्ट्स हमारे नाम कर दीजिए।
जी।
और ये जो आप कहते हैं पार भी हमारा है, वहां तार लगी है, कोई आर पार जा नहीं सकता है। अगर हमारा है वो तार हटा दीजिए, दस साल में हटा ही नहीं आपने तार, और यूनाइटेड नेशंस का दफ्तर भी यहाँ पड़ा हुआ है। तो आप जतलाना क्या चाहते हैं? ये एक मिसाल मुझे याद है, बचपन में एक कहानी पढ़ी थी हमने विनोद जी, किसी रिसाले में थी कि एक जगह पे दो घरों के दरमियान झगड़ा था, एक जिसकी जमीन थी, दूसरा जालिम था, जाबिर था, वो उसकी जमीन पे कब्जा करता था और उनके बच्चों को भी वहां खेलने नहीं दिया करता था, तंग करता था।
जी।
एक दिन क्या हुआ, एक दिन बच्चे खेल रहे थे, उसने बहुत मारा उन बच्चों को, पड़ोसी है जो खराब था खसलत से, बड़ा तेज था। तो वो जाके मम्मी पापा के पास गए कि हमें उन्होंने मारा, और उल्टा ये हुआ कि बाप ने बच्चे को मारा और उसकी टांग टूट गई।
जी।
आप उनको, आप टांगे हमारी तोड़ रहे घर वालों की और हाँ कर रहे हैं बड़ी बड़ी।
जी। जी।
सो अगर इतना ही है, ये इसमें कोई शक नहीं है कि आपके पथराव नहीं हो रहे हैं, स्कूल कॉलेज खुल रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं है, दैट्स देयर. बट आप पत्तों पे छिड़काव कर रहे हैं दवाई की, जड़ को भी देखिए ना भाई साहब।
जी।
और और हमें ये सारी चीजें, मैं मैं गुजारिश करता हूं आपके जरिए, बुरा ना माने कोई मरकजी सरकार का, मैं गुजारिश कर रहा हूं आपके जरिए, और ये बताएं हमें ये चीजें कब होंगी, टाइम फ्रेम दे दीजिए। अगर नहीं कर सकते हैं ये वो भी बता दीजिए, लेकिन लंबी लंबी मत हाँकिए प्लीज, बहुत हाँक रहे हैं लंबी लंबी।
जी। जी। लेकिन बशारत साहब, आप मुझे ये बताइए, सरकार, आप कानून मंत्री भी रहे हैं, रेवेन्यू मिनिस्टर भी रहे हैं, आप मुझे एक चीज़ बताइए, आप एनएचपीएस से आप वाटर यूजेज चार्जेस लेते हैं, जो पानी का इस्तेमाल एनएचपीसी करती है उसके वाटर यूजेज चार्जेस लेते हैं, और आप फिर कहते हैं कि सारे के सारे प्रोजेक्ट हमें दे दीजिए।
जी। नहीं नहीं, क्यों नहीं देंगे, हमारा हक बनता है, क्यों नहीं देंगे?
जी।
फिर क्या हुआ, चार्जेस देते हैं, ठीक है जी, अच्छा ठीक है, चार्ज देते हैं वो, ओके, आज के बाद हम ये कहेंगे जनाब हमें आपके चार्जेस जरूरत नहीं है, हमें वापस कर दीजिए, फिनिश, हक है हमारा।
जी।
अब अगर वो ब्लंडर बाकी चीजों को ब्लंडर मानते हैं तो ये ब्लंडर भी सब किया आपने ठीक, तो ये भी ठीक करो ना, ये कौन ठीक करेगा?
एक वक्त था जब आ, सरकार ने यह फैसला लिया था, सरकार विचार कर रही थी कि इस ट्रीटी को खारिज कर दिया जाए, तब कश्मीर बेस्ड पॉलिटिकल पार्टीज ने इसकी आ, विरोध शुरू कर दिया था। पाक प्रेम जाग गया था,
विरोध विरोध मतलब क्या किया?
पाकिस्तान प्रेम जाग गया कि इंडस वाटर ट्रीटी को कंटिन्यू करने दो।
मैं एक बात आपको बोल रहा हूं, मैं ये बात बोल रहा हूं कि अगर होम मिनिस्टर ऑफ इंडिया या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ये कोई चीज बावाज़ बुलंद बोलते हैं कि हम ये सारा गलत हुआ था, हमने सब ठीक कर दिया।
जी।
अब ये मैं इनको नहीं कह रहा हूं कि आप ये बोलिए, वो खुद बोल रहे हैं, कल भी बोला उन्होंने, अगर आपने इतना सारा ठीक कर दिया, आप कहते हैं कि आर्टिकल 370 के सी वजह से सारी चीजें धरी पड़ी थी, कुछ भी नहीं था, मान लेते हैं दो मिनट के लिए, तो आप रुक क्यों गए? हमें पानी वापस दीजिए ना, हमें मुआवजा दीजिए ना, हमारा हक बनता है। या उनको कोई और दरिया दीजिए, पचहत्तर साल के बाद और कोई दरिया दीजिए, हमें दीजिए ना अपना हक।
जी।
अगर आप इसको भी ब्लंडर मानते हैं, मेरे हिसाब से ब्लंडर है, क्यों पानी दिया हमारा उनको? अब अगर आप मानते हैं तो ठीक करिए ना, ये तार लगा दे रखी है। मुझे याद है विनोद जी जब 98 में शायद आए थे यहाँ पे 99 में 98 में प्राइम मिनिस्टर साहब आए थे यहाँ पे, नहीं सॉरी 99 नहीं 2003 में मुफ्ती साहब मरहूम थे वज़ीर आला, तो इन्होंने शेर कश्मीर स्टेडियम में जलसा किया।
जी।
मैं रेडियो में था, मैंने उसकी कमेंट्री की है। वहां पे वाजपेयी जी ने पाकिस्तान से हाथ, दोस्ती का हाथ बढ़ा दिया। अभी वो तकरीर कर ही रहे थे कि मुशर्रफ साहब ने वहां से बढ़ा दिया। और जब सीज फायर हो गया तो हम खुद गए हैं, ये उड़ी में एलओसी पे एक गांव में गए हैं, वो लगामा के लेफ्ट साइड में गांव है। वहां जब हम गए गांव में देखने के लिए तो हमें इसी एलओसी की तार के नीचे से जाना पड़ा। Can you imagine? और वो गांव हमारा वो तार के उस पार था
जी,
और लोगों को वहां राहत मिली थी कि सीज फायर हुआ, आप गोलियां नहीं चलेंगी। वहां एक बुजुर्ग खातून आई, कहा बेटा उसको दुआ देना जिसने हमें ये आराम दिया। मैंने कहा क्या हुआ? कहा बेटा आपको मालूम नहीं, हम रातों को लकड़ियां चुनते थे चूल्हा जलाने के लिए, हम दिन में नहीं निकलते थे। अगर किसी को जाना होता था उड़ी या श्रीनगर, वो रात को निकलता था क्योंकि दिन में चल नहीं पाते थे, फायरिंग होती थी। अब सीज फायर हो गया, उसको दुआ दीजिए। लेकिन जो गांव था वो हम तार के नीचे से गए। अब अगर आप इतना बता रहे हैं, मैं नहीं कहूंगा आप गलत बता रहे हैं, आप कर रहे हैं, आपको जो मर्जी है, आप सरकार में हैं, लोगों ने आपको वोट दिया, लेकिन भाई रुक क्यों जाते हैं, ये भी कर लीजिए ना। Why should you stop anywhere? और हमें बताइए कब करेंगे।
जी। लेकिन बशारत साहब, क्या आपको ये उचित लगता है कि बेवजह हम कश्मीर इशू को लेकर के यूनाइटेड नेशन में चले गए थे? क्या ये वाजिब लगता है आपको कि पंडित नेहरू ने उस वक्त बड़ा उचित फैसला लिया था और हमारी फौजें जब पीओके की तरफ जा रही थी तो सीज फायर कर देना?
तो मुझे उसका एग्जैक्टली मैंने कहा ना पहले ही आपको, अब आपको अब आप सारी चीजें कैसे खंगाल सकते हैं? या तो आपको उसका विटनेस होना चाहिए था जो हो रहा था, जैसे कल डॉक्टर फारूक साहब ने भी कहा। मेरे कहने का मतलब है अब तो हुआ है ना, आप कहते हैं ना, आप ये मान के चलते हैं कि ब्लंडर्स हुई हैं और आपने नाम भी दिया नेहरूवियन ब्लंडर्स, तो फिर ठीक करिए ना। मैं कहता हूं यहां पे दफ्तर है वो बंद कर दीजिए, फिर कर सकते हैं क्या?
जी।
तार हटा सकते हैं क्या?
जी।
तो आप तो अपने घर वालों को ही मारे मारे जा रहे हैं, हम ही मारे जा रहे हैं और फिर डोल डोल पिट रहे हैं पूरे मुल्क में।
जी,
आप हैरान हो जाएंगे विनोद जी, एक दिन ये जब आर्टिकल 370 के बाद पता नहीं गुजरात या महाराष्ट्र में कोई मीडिया वाला किसी बच्चे का, लड़के का इंटरव्यू ले रहा था, do you know what he said? कहता आर्टिकल 370 जाने से हमारी गाय बच गई, नहीं तो वो मर जाती।
जी।
अबे इस तरह का शोशा फैलाएंगे आप तो कैसे चलेगा भाई साहब?
यानी बशारत साहब के जहन में है कि 370 हटने से कोई बड़ा बदलाव नजर नहीं आया है।
मुझे बताइए, आप प्रोजेक्ट बना रहे हैं, ट्रेन का प्रोजेक्ट पहले शुरू हुआ, एक ट्रेन चल रही है, ठीक है, नेशनल हाईवे पहले भी बना था, अब भी बन रहा है, और वैसे भी ये कांग्रेस सरकार का है ये जो नेशनल हाईवे बन रहा है या ट्रेन वगैरह, तो ये चीजें तो आ रही थी ना। मैंने अपने कॉन्स्टिट्यूंसी में एक ही सेक्टर में, पीएचई सेक्टर में नौ साल में पौने तीन सौ करोड़ लाए, तो मैंने कहां से लाए? हिंदुस्तान से ही लिए ना। तो मुझे बताइए आप क्या कहना चाहते हैं कि दफा 370 से ये चीजें नहीं हो रही थी?
And NRDWP government of India scheme हमने इंप्लीमेंट कर दी, नबार्ड स्कीम हमने इंप्लीमेंट कर दी, पीएमजीएसवाई हमने इंप्लीमेंट कर दी, एलआईसी हमने इंप्लीमेंट कर दी, पीएमजीएसवाई हमने इंप्लीमेंट कर दिया। तो सारा कुछ तो आता था। इसका मतलब आप जानबूझकर नहीं कर रहे थे। अच्छा, आप चाहते थे कि हम दफा 370 के इसको सर चढ़ाएंगे। क्या बोल क्या रहे हैं, मुझे समझ नहीं आ रहा है।
बशारत साहब, आपको नहीं लगता है कि कहीं ना कहीं कुछ गलतियां कांग्रेस के एंड पर रही हैं जो कश्मीर के, कश्मीर में आतंकवाद का कारण बनी है? अगर हम 1984 की बात करें, गवर्नमेंट टॉपल करना, फिर समझौते करना, फिर 87 में रिगिंग करवाना।
हाँ, मैं ब्लंडर्स तो है। देखिए, आप, आप स-, जो हिस्टोरिकल फैक्ट्स है आप उनको झुटला नहीं सकते हैं। आप किसी भी सियासी तारीख में जो वाकयात हुए हैं उनको आप झुटला नहीं सकते हैं, दैट्स करेक्ट। पर मैं ये कह रहा हूं कि अमित शाह जी या बीजेपी वाले ये कह रहे हैं कि 5 अगस्त के बाद सब कुछ ठीक ठाक हो गया, सब कुछ। और आपने कहा ये सारी ब्लंडर्स है, मैं 2 मिनट मानता हूं ब्लंडर्स है, लेकिन मैं कहता हूं बाकी भी करिए ना, पानी वापस दीजिए, एलओसी पे तारबंदी है, दफ्तर है, इनके बारे में क्या? इसका मतलब आप हमसे ही भिड़ते रहेंगे। कमाल है। और आपने कल रिजर्वेशन दे दी, ठीक है, बिल आया, ओके, आई, आई अप्रिशिएट दैट, लेकिन सरदारों के लिए भी होनी चाहिए, सरदार बरादरी के लिए नहीं है।
जी,
लेकिन मुझे बताइए आप ला किस लिए रहे हैं वो रिजर्वेशन? असेंबली तो है नहीं, इलेक्शन हो नहीं रहे, लेकिन आप रिजर्वेशन ला रहे हैं।
बशारत साहब, बशारत साहब, कल गृह मंत्री अमित शाह ने यह भी कहा है कि जो बलिदानों की बात करते हैं फारूक अब्दुल्ला पर तंज कसते हुए, वो छुट्टियां मनाने, जब कश्मीर के हालात ख़राब हुए, जब उनकी नैतिक जिम्मेदारी बनती थी कि वहाँ कश्मीर में खड़े होकर के कश्मीरी विस्थापित पंडितों को रोके, मनाए, हालात को डिफ्यूज़ करें, और वो लंदन चले गए।
किसकी बात कर रहे हैं?
क्या ये कहना जुर्म है?
नहीं नहीं, अब उनका ससुराल है, वहां पे गए होंगे, आप किसी को रोक थोड़ी सकते हैं। आप गए होंगे कहीं, कोई कहीं, कहीं भी जाता है, हम भी छुट्टी लेके कहीं निकल जाते हैं। व्हाट डज दैट मीन?
लेकिन बशारत साहब, जब घर में कोई प्रॉब्लम चल रही हो तो हम छुट्टियां मनाने चले जाएं तो एक मौका तो मिलेगा ही बाकी लोगों को बात करने का।
आप, आप अरे भाई साहब, अरे भाई साहब, ये बात करने का मौका नहीं है। बात कि उस वक्त गवर्नर रूल हो गया, हालात खराब हो गए, मिलिटेंसी वाज बिगिनिंग लेकिन पीक पर थी। कश्मीरी पंडितों को, बरादरी को ऐसे निकलना पड़ा। नॉट ओनली कश्मीरी पंडित बरादरी, बहुत सारे पॉलिटिकल लीडर्स जो मुस्लिम तबके से हैं, इन सरदार तबके से, वो भी चले गए। वो भी फिर मेरे ख्याल से 20 साल के बाद वापस आ गए। तो उस वक्त हालात ही ऐसे थे ना, तो गवर्नर रूल था, फिर, अ, नबर्द आजमाई हो रही थी सरकार की, तो उसमें बैठना डजेंट मीन कि मैं यहां से अभी दिल्ली जाऊंगा फिर मुझे यहां के, यहां का दर्द दिल सीने में नहीं होगा या मुझे यहां की तकलीफ का अंदाजा नहीं होगा, ऐसा थोड़ी है। आप अभी जाएंगे कहीं Delhi, does that mean you don't love your family और अपनी फैमिली के साथ आपका नाता नहीं है? हाउ डज इट मैटर यार?
यानी बशारत साहब इंडोर्स करते हैं इस बात को, मौके की नज़ाकत थी, अपनी जान बचाने के लिए लंदन ज़रूरी था।
नहीं, जान बचाने वाली बात नहीं है इसमें।
जी।
मरता, मरना जब होता है इंसान मर जाता है, उसमें कुछ कोई कुछ नहीं कर सकता है। हमारे कब्रिस्तान इतने आबाद हुए यहाँ पे, मरता तो मरता है।
जी।
लेकिन सवाल ये कि आप एक पर्टिकुलर इंसिडेंट को सारा दोषी ठहराएँगे या फिर उसी के पल्ले आप सब कुछ बांधेंगे? यहाँ कितने पॉलिटिकल वर्कर्स ने जान दे दी, आपको अंदाजा होगा?
जी।
तो सवाल यह है कि जब हाल, हालात जब खराब हो जाते हैं, जब हाल, मामलात खराब हो जाते हैं, अब अगर आप कहते हैं कि हमने सब कुछ, आप कहते हैं कि सारा तबाही ती-, 370 की थी, अब ये सब ठीक हो गया, मैं कहता हूं बाकी चीजें भी ठीक करिए ना फिर, अगर आप सही कह रहे हैं तो। और, और अगर सब कुछ नहीं, अगर सब कुछ ठीक है तो असेंबली इलेक्शन करवाइए, स्टेटहुड वापस दे दीजिए।
बशारत साहब, क्या, क्या लगता है आपको? जी।
अभी मैंने परसों स्टेटमेंट दिया था, ये हमारी सरकार जो यहाँ पे है इंतजामिया, इन्होंने जम्मू में नागालैंड स्टेट दिवस मनाया। अब तो दिवस ही होते हैं सब। और इससे पहले यूटी दिवस मनाया, यानी खुशी का इजहार किया कि ये स्टेट से यूटी हो गई। आप मुझे बताइए कि आप किसी की दस्तार उतार रहे हैं और जिस दिन उतार रहे हैं उस दिन को आप मनाते हैं कि हमने इसकी दस्तार उतार दी, अब हम इसको मनाएँगे। और यहां ही नहीं, दिल्ली में भी यूटी डे मनाया, यानी आप हमें हमारे नम, जख्मों पर नमक छिड़क रहे हैं कि आपको हमने यूटी कर दिया, हम इसको बजाएँगे, अब ढोल बजाएँगे। और इससे जब आपका पेट नहीं भरता है, तसल्ली नहीं होती है, आप नागालैंड का यूटी ये स्टेट दिवस मनाते हैं यहाँ पे, क्या कहना चाहते हैं आप?
लेकिन केंद्रीय गृह मंत्री ने on the floor of house कहा कि जल्द ही स्टेटहुड दी जाएगी।
अरे भाई साहब, वहां पे कल एक मिनिस्टर साहब जो जम्मू के ही हैं, वो बता, उन्हें इस तरह बात की एज if किसी को मालूम नहीं था, बस वही एक जान, जानकार वाला इंसान है। कहा जब इलेक्शन के बारे में बात की, कहा आपको पता होना चाहिए ऐसे ही कुछ कि ये इलेक्शन कमीशन का काम है, हम तैयार हैं। एज if हमें पता ही नहीं है इलेक्शन कमीशन का काम है। <laughs> एज if हमें, एज if हमें मालूम ही नहीं है कि ये इलेक्शन कमीशन ही इलेक्शन करवाता है, हम पहली बार सुन रहे हैं। इस तरह से बात की उन्होंने। अरे भाई, अगर आपकी सरकार है, आप इलेक्शन कमीशन से पूछे ना, आप अनाउंस क्यों कर रहे हैं, क्यों नहीं कर रहे हैं? जब आपने, जब आपने या ये अभी राजस्थान का किया, आपने मध्य प्रदेश का किया अनाउंस इलेक्शन लास्ट ईयर किया, आज पूछे ना उनसे ना, जब भी इलेक्शन कमीशन का काम है हम तैयार हैं। यार बेवकूफ समझ रहे हैं लोगों को। और इस तरह बोल रहे थे जैसे पहली बार ये बात हम तक पहुँच गई और हम इससे नॉलेजेबल हो गए, हमें मालूम ही नहीं था। कैन यू इमेजिन इस तरह से बात करना?
बशारत साहब सोचिए, आप उनकी जगह होते तो ऐसी परिस्थितियाँ होती तो ऑन द फ्लोर हाउस आप क्या बोलते?
मैं किनकी?
आप भी तो यही बोलते हैं ना, ये प्रेरोगेटिव जो है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का है, हम तो तैयार हैं twenty four into seven multiply by three sixty five.
नो, नहीं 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 नहीं, you Manoj ji, you know me very well, मैं बड़ा बेबाक हूँ।
जी
मैं ये कह रहा हूँ कि मैं उनसे ये सवाल पूछूँगा आपके जरिए कि आपने कहा इलेक्शन कमीशन को कहा, ठीक है, आप जरा बताइए कि आपको इलेक्शन कमीशन ने कभी लिखा कि हमें जम्मू और कश्मीर में इलेक्शन करवाने हैं, फिर आपने कहा होगा नहीं यहां, आप तो बात करते नहीं, आप कहते हैं वो जो बताएँगे।
जी
अरे जब वो बताते नहीं है, क्या आपका फर्ज नहीं बनता कि उनसे पूछना आप बता दें क्यों नहीं इलेक्शन कब करेंगे?
जी।
आप इलेक्-, चीफ इलेक्शन कमिश्नर से आप पूछिए, वो बताएँगे कि जब हमें ह-, हम सरकार हालात ठीक होगी, जब सरकार हमें बताएगी हम करेंगे, सरकार के लिए जब वो बताएँगे, अब बताएगा कौन?
बशारत साहब, आपके लिहाज से ये सरकार डिक्टेटरशिप चला रही है,
मुझे बताइए ना। ये ऑटोक्रेट्स हैं, एरिस्टोक्रेट्स हैं, अलग दुनिया है। या ये वो दुनिया थोड़ी है जैसे हम जमीन पे भी बैठते थे, पत्थरों पे बैठते थे, मेड़ जिसको आप कहते हैं जो दो खेतों को अलग करता है, उस पर बैठ के कागज लिखते थे, फोन करते थे। आज तो एरिस्टोक्रेसी है, ऑटोक्रेसी है, आज तो मजे है।
लेकिन बशारत साहब फिर क्या वजह है कि लगातार ये पाँच राज्यों में से तीन में क्लीन स्वीप किया है भारतीय जनता पार्टी ने, और I dot N dot D dot I dot A alliance वो ताश के पत्तों की तरह बिखर गया।
जी हाँ, वोट
अगर वाकई में ये डिक्टेटरशिप कर रहे हैं तो कम से कम जो विपक्षी दल है उनको तो यूनाइट होकर चलना चाहिए।
नहीं, देखिए मैं आपको बत, हम
उनकी मीटिंग थी वो भी पोस्टपोन्ड हो गई है।
नहीं, हम उनकी डिक्टेटरशिप की बात नहीं कर रहे हैं, हम यहाँ जम्मू और कश्मीर की डिक्टेटरशिप की बात कर रहे हैं। वहाँ क्या निज़ाम है, वो वहाँ तो जमहूरी निज़ाम है, बाकी स्टेट्स में इलेक्शन हो गए, जो जीता जो हारा अलग बात है, लोगों की मर्जी किसको वोट दें, बट सरकार तो बनेगी ना। हमारा पॉइंट वो है, सरकार तो बनेगी ना।
जी।
तो सर यहाँ तो इलेक्शन ही नहीं हो रहे, तो डिक्टेटरशिप हम उधर की बात नहीं कर रहा, मैं यहाँ की बात कर रहा हूँ। कौन चीज रोकती है उन्हें?
यहाँ पर भी तो गुपकार अलायंस बना, फिर इंडिया अलायंस का भी यहाँ पर प्रभाव लगा, लेकिन अब अपने अपनी डफली अपना अपना राग इख्तियार किया जा रहा है, तो ऐसा प्रेशर कैसे बनेगा सरकार पर या इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया पर कि जम्मू कश्मीर में भी विधानसभा होनी चाहिए?
देखिए तो मैंने नहीं, इसमें प्रेशर बनाने की क्या जरूरत है भाई साहब? यहाँ पे इलेक्शन होने चाहिए, इसमें कौन सा प्रेशर चाहिए आपको?
जी।
एक तरह से आप रोज सुबह शाम बोलते हैं कि हालात ठीक है, हालात ठीक है, सब कुछ ठीक ठाक है, लेकिन इलेक्शन नहीं करवा रहे हैं। जी इलेक्शन कमीशन का काम है, बता दो उनको यार, बात करिए उनसे कि क्यों नहीं आप फिक्स करते हैं डेट।
आप, मुझे याद है, मैंने आप ही के इंटरव्यू को एक चैनल दिया, चैनल को दिया था इंटरव्यू जम्मू में, जब आपने इस कांग्रेस वगैरह पूछा, मैंने कहा बदकिस्मती है इस मुल्क की कि यहाँ पे अपोजिशन मजबूत नहीं है, क्योंकि अब अपोजिशन मजबूत हो सरकार भी ठीक चलती है, डर के मारे चलती है और बहबूदी लोगों की हो जाती है। अगर आपकी अपोजिशन मजबूत नहीं है तो जो सरकार में उनके वारे ले आ रहे हैं, जो मर्जी करें। अब देखिए ना, अब, अब हमारा, हमारी बात मीडिया करता, अब मीडिया तो बोलते ही नहीं है लोगों के बारे में। मुझे लगता है कि इस मुल्क को चाहिए सबको कि दो तीन चैनल्स ऐसे क्रिएट करें लोग खुद, जो लोगों की बात सामने रखे। आप देखिए, आते हैं कभी कभी व्हाट्सएप पे ये वीडियोस, वहां सिर्फ सरकार का प्रोपेगेंडा होता है, सिर्फ सरकार का, लोगों की कहीं बात नहीं है। अगर ये सोशल मीडिया नहीं होता हमें पता ही नहीं चलती बातें। सोशल मीडिया में तो आपको वो नहीं है, आप किसी चैनल में है फिर आपको रिपोर्टिंग करनी है, फिर आपको डिस्कशन करना है ना, वहां सब कुछ सामने है। आप देखिए चैनल्स देखिए आप, मुझे लगता है कि यहां हिंदुस्तान के लोगों को, मुअज़्ज़ज़ अवाम को चाहिए कि वो मिलजुल कर दो तीन चैनल्स क्रिएट करें जहां पे लोगों की बात सिर्फ हो, सरकार की बात भी करें उनकी अचीवमेंट्स, लेकिन लोगों की हो। आज आपके जितने भी चैनल्स हैं वहां पे सिर्फ सरकार की डफली बजाते हैं वो। आप और आप कहां, मैं कहां, जनाब कहीं नहीं।
बशारत साहब, जम्मू कश्मीर के परिप्रेक्ष्य में देखा जाए तो विधानसभा के चुनाव कब होंगे ये कहा नहीं जा सकता है, लेकिन लोकसभा में क्या परिस्थितियां रहेंगी, क्या स्थितियां रहेंगी?
मेरे हिसाब से ये लोकसभा इलेक्शन पहला है जहां पे भड़ास निकालने वाली बात है, तो लोग तो भड़ास निकालेंगे। मैं जम्मू कश्मीर की बात कर रहा हूं, भड़ास तो निकालेंगे लोग, इसमें कोई शक नहीं है, बिल्कुल कोई शक नहीं है। जो तजलील हुई, जो जिल्लत का सामना करना पड़ा हमें, लोग तो भड़ास निकालेंगे। मुझे लगता है जम्मू वालों को भी भड़ास निकालनी चाहिए कि, कि अगर कश्मीरी मुसलमान या जम्मू व कश्मीर का मुसलमान कोई बात करता है बहबूदी की या तकलीफ की, वो जम्मू का भी तकलीफ है, उनको भी बेचारों को तकलीफ है।
जी।
इक्तिसादी तौर पीछे चले गए वो। अब मैंने आपको परसों उस दिन कहा था, मैंने कहा मैं चल रहा था, दूर से इंसान पहचानता है ये जम्मू का होगा। नए नए चेहरे थे वहां पे, कोई उधर का कोई इधर का। जब हम गुजर रहे थे आपके दफ्तर के आगे से गली से, नए नए चेहरे थे वहां पे, मिजाज अलग, स्टाइल अलग, बात अलग, लहजा अलग। तो तकलीफ तो उनको भी है ना। लेकिन मैं जम्मू के लोगों से भी अपील करता हूं कि कोई भी सियासी पार्टी मजहब का मामला नहीं है कि बशारत बुखारी जिस पार्टी से है वो मजहब का मामला है, दूसरी पार्टी मजहब का मा, सियासी जमातें मजहब का मामला नहीं होती है। मजहब चलता रहता है। आपके हिंदू धर्म को, सनातन धर्म को पांच हजार साल हो गए। ये आज बीजेपी या आरएसएस से वजह से नहीं है सनातन धर्म। You are mister, you are believe in Vedic faith, it is not because of RSS और बीजेपी। ये सदियों से चला आ रहा है।
इसमें हम कभी, आपने देखा हम कभी मजहबी बात करते हैं, मजहब को चलाने की बात करते हैं सियासत में, उसके लिए अलग हमारे उलमा है, मौलाना साहिबान है, इमाम साहिबान है, आलिम लोग हैं, वो मजहबी मामला पे बात भी करते हैं, जाते भी है, करते भी है। इधर तो सब एक ही जगह हो रहा है। मैं जम्मू वाले अपने भाई बहनों सबको गुजारिश करना चाहता हूं कि इसको मजहब की नज़र से ना देखें, अपनी बहबूदी, अपने इख्तिसादी मामलात, अपने फ्यूचर के हिसाब से, नौजवानों के फ्यूचर के हिसाब से देखें। इसमें मजहब कहाँ आ गया? मजहब तो ये तो मजहब का डोल भी फिरते ना, गलत बात है ये कि आप एक्सप्लॉइटेशन करें। मुझे बताइए, अगर मैं मुसलमान हूं, मेरा वोटर भी मुसलमान है, फिर मैं मजहब का नाम लेता हूं, वो भूखा प्यासा बेचारा, उसको रोटी नहीं है, तो मेरा फर्ज बनता है कि मैं उसको रोटी खिलाऊं।
जी।
कलमा गो तो है, वो कलमा पढ़ा उसने, अब मैं कलमा पढ़ाने जाऊंगा उसको, ऑलरेडी मुसलमान है, यार रोटी दो उसको, बहबूदी कराओ उसकी, इक्तिसादी हालत बेहतर कर दो उसकी। अब लंबी लंबी फेंकने से थोड़ी होता है, हम लपेटते जाएंगे।
जी। बशारत साहब, आ, आपका अनुभव ये कहता है कि लोकसभा के इलेक्शन में इसका रिएक्शन देखने को मिलेगा जो सरकार ने जम्मू कश्मीर में किया है।
और बहुत मैं आपको एक ख़ास बात बताऊंगा, वो ये है कि जितनी भी पार्लियामेंट में बिल्स और कवानीन बनते हैं, जब सरकार बनाती है, अपोजिशन जब उसको नकारती है या रिजेक्ट करती है, फिर भी कानून बनता है क्योंकि लोग सरकार में होते हैं।
जी। जी।
अगर वो कानून अच्छा हो तो पूरे मुल्क की बहबूदी हो जाती है, ठीक है।
जी।
अगर वो कानून खराब हो या कानून का असर खराब रहता है तो फिर न कि अपोजिशन के एमएलएज और वोटर परेशान हो जाते हैं, बल्कि सरकार में जो एमएलएज हैं या उनके जो वोटर हैं, लोग हैं, उनको भी झेलना पड़ता है।
जी।
ये सिर्फ अपोजिशन को नहीं झेलना पड़ता अगर कोई कानून गलत हो जाए। लेकिन जहां तक रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट का सवाल है, पूरे मुल्क के एमपीज ने खुशी खुशी इसके हक में वोट दिया, आर्टिकल 370 के जाने के हक में वोट दिया।
जी।
लेकिन ये वो कानून है जिसका असर सिर्फ हम पर है, उन पर कुछ नहीं है।
जी।
आर्टिकल 370 का असर सिर्फ जम्मू और कश्मीर पर है। वो अगर ये रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट आइन के खिलाफ बना तो बाकी मुल्क पे कोई असर नहीं है, हम पे है। लेकिन अगर कोई और कानून बनता है जो पूरे मुल्क में लागू होता है, अच्छा नहीं होगा, उस पर महाराष्ट्र वाले को भी तकलीफ होगी, कश्मीर वाले को भी, भोपाल वाले को भी और बंगाल वाले को भी।
जी। जी।
मगर ये ऐसी सिचुएशन है जहां पे ये कानून, ये जो पास हुआ 5 अगस्त, इसकी सिर्फ तकलीफ हमें है, जम्मू और कश्मीर को, बाकी को क्या प्रॉब्लम है इससे?
जी।
इसके जाने से बाकी को क्या, क्या प्रॉब्लम? कोई फायदा नहीं है, नुकसान है, लेकिन हमें तकलीफ है। सो बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं जो सब पे लागू नहीं होती है। ये तो बात तो हम पे लागू होती है, हमने जिया है इसको।
बशारत साहब, आखिरी सवाल आपसे जानना चाहूंगा क्योंकि समय इजाज़त नहीं दे रहा है।
पंद्रह तारीख से पंद्रह तारीख को मुझे लगता है संजय किशन कौल जो पांच बेंच जजेस का बेंच बना हुआ है three seventy thirty five A को लेकर के, वो रिटायर्ड होने वाले हैं और उससे पहले पहले मुझे लगता है कि इसकी जजमेंट आ जाएगी। और सोलह सत्रह को छुट्टी है, सैटरडे संडे, अठारह से क्रिसमस के अवकाश पड़ रहे, छुट्टियां पड़ रही हैं।
जी।
अगर इसके विपरीत फैसला आता है then what?
किसके किसके विपरीत?
जी,
किसके विपरीत फैसला आ जाए?
मैंने कहा कि कोर्ट ये कहती है कि पाँच अगस्त और छः अगस्त को जो हुआ है वो संवैधानिक ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशनली ओके है, then what?
कब कहा कब कहा? अच्छा, अगर कहते हैं, हाँ, फिर आ, आपका जो मुल्क का कानून है, जो सुप्रीम कोर्ट, वो तो फाइनल है, सुप्रीम कोर्ट का फाइनल है।
जी जी
हाँ, हम अगर हमारे खिलाफ हो गया, ज़ाहिर है हम नाराज भी हो जाएंगे, दुखी भी हो जाएंगे, शोर भी मचाएंगे, लेकिन अल्टीमेटली सुप्रीम कोर्ट का फैसला फाइनल होता है। लेकिन हमें पूरी उम्मीद है कि वहाँ पे जो हमने वो प्रोसीडिंग्स देखी थी, लगातार देखी उन दिनों हमने हमने प्रोसीडिंग्स, तो जिस तरह से वकला ने सारे अब मामला पेश किए, सामने रखे, मुझे लगता है कि सुप्रीम कोर्ट हमारे साथ इंसाफ करेगा। ये मेरा मानना है कि जिस एतबार से ये सारी चीज़ें हो गई हैं, ये मेरा मानना है कि हमें इंसाफ मिलेगा। अगर हो सकता है इसके बरक्स हो तो क्या कर सकते हैं, फिर विश्वास ही उठ जाएगा।
जी। चलिए विशाल साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, बहुत अच्छा लगा आपसे बातचीत करके, धन्यवाद, thank you very much.
आपका भी बहुत शुक्रिया, thank you.
तो दर्शकों बने रहिए देश दुनिया।